Hi everyone, welcome back to A R network. मैंने आपको cyber security से रिलेटेड काफ़ी सारे अटैक्स बता दिए हैं, काफ़ी सारी चीज़ें मैंने ethical hacking प्लस hackers के बारे में डिटेल में एक्सप्लेन कर दी हैं। अगर वो आपने वीडियोस नहीं देखी हैं तो काफ़ी सारी वीडियोस मैंने बना रखी हैं, उसको आप देख सकते हैं, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है। आज की इस वीडियो में introduction to cyber security के बारे में मैं बताऊंगा कि cyber security बेसिकली होती क्या है और क्या-क्या स्टेप्स होते हैं इसके अंदर और आखिर ये ज़रूरी क्यों है हमारे आजकल की रोज़मर्रा की ज़िंदगी में। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कीजिए। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए, cyber security एक ऐसा वे है या एक ऐसा पाथ है जो हमारी डिजिटल लाइफ को बहुत ही सेफ रखती है और प्राइवेसी प्रोवाइड करती है। ये हमारे कंप्यूटर सिस्टम, नेटवर्क्स और डेटा को हैकर्स, मालवेयर्स और भी कई तरीके के डेंजर्स से बचाता है। जैसे हम अपने घर की चाबी से दरवाज़ा बंद करते हैं, वैसे ही हम अपनी डिजिटल लाइफ को इंटरनेट पर या फिर अपने डेटा को सेफ रखने के लिए प्राइवेसी का इस्तेमाल करते हैं और ये प्राइवेसी cyber security प्रोवाइड करती है। Cyber security के काफ़ी सारे इम्पोर्टेंस हैं, जैसे कि पहला इम्पोर्टेंस आता है कि ये हमारी पर्सनल और फाइनेंशियल डेटा को सेफ रखता है। ऑनलाइन बैंकिंग, शॉपिंग और सोशल मीडिया का इस्तेमाल करके हम अपना पर्सनल और फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन शेयर करते हैं लोगों के साथ। अगर ये सारे का सारा डेटा सेफ नहीं होगा तो हमारे बैंक अकाउंट और हमारी पर्सनल लाइफ रिस्क में जा सकती है और हमारा डेटा लॉस हो सकता है, डेटा पब्लिक हो सकता है। दूसरा cyber security का इम्पोर्टेंस है कि cyber security के बिना हमारी नेशनल सिक्योरिटी भी ख़तरे में हो सकती है। साइबर अटैकर्स कंट्री के वाइटल इंफ्रास्ट्रक्चर को नुकसान पहुंचा सकते हैं, इसीलिए गवर्नमेंट भी cyber security पर बहुत ज़्यादा ध्यान देती है। तीसरा, बिजनेस और इंडस्ट्रीज़ के लिए भी cyber security एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है। इन सब कारणों से साबित होता है कि जो cyber security है वो हमारी जॉब, बिजनेस और पर्सनल लाइफ में एक बहुत ही अहम रोल निभाती है। हम सभी को इस पर ध्यान देना है और अपने डेटा की सेफ्टी को बहुत ही सीरियसली लेना है। Cyber security में कुछ टर्म्स आते हैं, जैसे कि पहला टर्म्स है हैकर्स।
Hackers basically एक तरह के डिजिटल स्पाई होते हैं, जासूस होते हैं, जो कंप्यूटर सिस्टम, नेटवर्क्स और सॉफ्टवेयर को समझने और सुधारने में माहिर होते हैं। ये लोग ये कोशिश करते हैं कि किसी भी सिस्टम की वल्नरेबिलिटीज़ या वीकनेस को ढूंढा जाए और उनका इस्तेमाल करके उसमें सुधार करें या फिर अपने फ़ायदे के लिए उन चीज़ों के साथ छेड़खानी करें। कुछ हैकर्स खिलवाड़ या चोरी करने के लिए hacking का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन कुछ हैकर्स हमारे सेफ्टी के लिए भी काम करते हैं। जो हैकर्स एक बहुत ही अच्छे हैकर्स होते हैं, जो अपने किसी फ़ायदे के लिए ये काम नहीं करते हैं बल्कि सेफ्टी प्रोवाइड करने के लिए काम करते हैं, उनको हम ethical hackers या फिर वाइट हैट हैकर्स कहते हैं। वाइट हैट हैकर्स टेस्ट करते हैं सिक्योरिटी में, और अगर उसमें कोई वल्नरेबिलिटी या फिर वीकनेस होती है तो वो उस वल्नरेबिलिटी या वीकनेस को सुधार करते हैं और उसका वे या उसका पाथ वहाँ से बंद कर देते हैं। सेकंड टर्म इसमें आता है crackers. Crackers hackers से अलग होते हैं। ये लोग किसी सॉफ्टवेयर या सिस्टम के सिक्योरिटी को मीज़र करते हैं और उसको धोखा देने के लिए hacking का इस्तेमाल करते हैं। इनका पर्पस हर वक्त इलीगल होता है। Crackers कोशिश करते हैं कि पेड सॉफ्टवेयर्स को मुफ्त में इस्तेमाल कैसे करें या फिर कैसे मॉड एप्लीकेशंस बनाएं। आपने देखा होगा यूट्यूब का भी मॉड वर्जन आते हैं जो हमें प्रीमियम फीचर्स फ्री में प्रोवाइड कर देते हैं। तो ये सब क्या है? ये सब cracking टूल हैं। ये सब crackers ने क्रैक कर रखे हैं और आप उसको इस्तेमाल कर रहे हैं। तो ये कोई लीगल चीज़ नहीं है, ये सब इलीगल होता है। Crackers अक्सर कॉपीराइट लॉ को बहुत ही चुनौती देते हैं और नॉर्मल यूज़र्स को पायरेटेड सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल करने का मौका देते हैं, जिसका अंजाम लीगल लॉ में फंसने का हो सकता है। अगर कोई भी कंपनी ये केस कर दे कि आप उनका जो फीचर है या जो उनका ऐप है उसका मॉड वर्जन यूज़ कर रहे हैं, तो आपको इसके लिए जेल भी जाना पड़ सकता है, क्योंकि ये चीज़ गलत है। आप किसी भी चीज़ का अगर प्रीमियम वर्जन अवेलेबल है और अगर आप उस प्रीमियम वर्जन को किसी मॉड एप्लीकेशन के through as a free use कर रहे हैं, तो ये उस कंपनी के प्राइवेसी का ख़तरा बन जाती है। तो I hope कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। ऐसी ही cyber security से रिलेटेड अभी मैं पूरे बहुत ही सारे अटैक्स लेकर आने वाला हूँ। D D O S attack, M K O S attack, M I T M attack, इस सारे के सारी वीडियो मैंने ऑलरेडी भी बना रखी है, लेकिन एक नई तरीके से मैं फिर से ये सारी वीडियो लेकर आऊँगा। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक कर देना। Thank you so much for watching this video.